ओह भाई, ये गाइस लोगों को हो क्या गया है। I am literally guys shocked कि आजकल क्रिटिक्स की गाइस माँ बहन एक कर दी है यहाँ पे <laughs> लोग बाग ने, यानी कि पब्लिक ने। आपने देखा कि भाई कैसे गदर पार्ट टू को दोस्तों बिल्कुल ही रिग्रेट, बिल्कुल ही गाइस साइड करने की कोशिश किया क्रिटिक्स ने। मूवी बेकार है, बकवास है, रद्दी है। कुछ यूट्यूबर्स भी दोस्तों पीछे पड़े, लेकिन क्या हुआ बॉक्स ऑफिस में करिश्मा। मामला ऐसा कि भाई साहब 500 करोड़ दोस्तों होने वाला है, कह सकते हैं। वही दोस्तों यहाँ पे कल हमने ड्रीम गर्ल भी देखा। Dream girl guys part two देखो भाई, लॉजिक दोस्तों उसमें कम था, मैजिक ज़्यादा था। यानी कि अगर आप लोग दिमाग घर में छोड़ के जाके देखोगे तो एंजॉय करोगे, इस बात की गारंटी है। तो गाइज मैंने एक बात कही थी रिव्यू में कि अगर अब ये बॉल जा चुका है फैमिली के पास, मतलब फैमिली ऑडियंस ऑडियंस के पास, दर्शकों के पास, अब ये छक्का मारेंगे या क्लीन बॉल करेंगे, ये भाई साहब लोगों के हाथ में है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे लग रहा है एडवांस बुकिंग शनिवार का देखने के बाद कि हाँ भाई साहब ये जो मूवी है लोगों ने एक्सेप्ट कर ली है। अब भले ही दोस्तों ये जो मूवी है क्रिटिक्स को उतनी पसंद नहीं आई, लेकिन गाइस कह सकते हैं कि यहाँ पे ayushmankhurana भी बाकी स्टार्स की तरह वापसी करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सेकंड डे यानी कि शनिवार के दिन किस तरीके के नंबर आ रहे हैं, और कल डे वन के भी दिन दोस्तों कह सकते हैं कि जो एक बोझ था यहाँ पे, एक गाइस जो आ, मतलब प्रेशर था ड्रीम गर्ल पार्ट टू के ऊपर कि अपने पार्ट वन से एटलीस्ट कम मत कमाना भाई। पार्ट वन का मे बी दोस्तों दस करोड़ सात आठ लाख था। तो दोस्तों क्या यहाँ पे उस प्रेशर से ये उभर पाए? कल का एस्टिमेट कैसा रहा है? हालांकि मैंने नौ करोड़ की बात कही थी, तो गाइस यहाँ पे लग रहा है कि मेरा रात का प्रेडिक्शन फेल होगा। तो कितना दोस्तों ये नौ करोड़ से ऊपर जा रहा है, करेंगे बात। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, लेट्स स्टार्ट। दरअसल दोस्तों देखो बात ऐसी है, जब मैं ये वीडियो बनाऊँ तब तक तो दोस्तों कल का ऑफिशियल तो नहीं आया, मे बी जब तक आप लोग चेक कर रहे होंगे ऑफिशियल आ गया हो, लेकिन अभी के हिसाब से मामला दोस्तों सौ करोड़ दस करोड़ टच करता हुआ दिखाई दे रहा है। जी गाइस टेन करोड़ ये टच करता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन पूरी तरीके से गाइस नहीं। आप लोग कह सकते हो कि नाइन पॉइंट सेवन करोड़ के अर्ली एस्टिमेट आ रहे हैं। जी गाइस रात की ऑक्यूपेंसी थोड़ी सी अंगड़ाई ली, जिसकी वजह से दोस्तों यहाँ पे नौ करोड़ से ये जो मामला नौ करोड़ सत्तर पचहत्तर लाख रुपए जाता हुआ दिखाई दे रहा है। ऑफिशियल नहीं है, अर्ली एस्टिमेट है, मे बी दोस्तों अब तक आ भी गया हो। लेकिन अगर ये डबल डिजिट दोस्तों कमाती है तो वो जो एक प्रेशर है आयुष्मान के ऊपर कि यार नाक मत कटवाना, पार्ट वन से ज़्यादा लाना। हालांकि इस मूवी का बजट ज़्यादा नहीं है, बताया जा रहा है कि पैंतीस करोड़ बजट है, लेकिन दोस्तों ये बजट मुझे पच नहीं रहा क्योंकि मूवी देखो भाई स्टार अच्छे खासे हैं। अगर आप लोग देखो राजपाल यादव भी ठीक ठाक पैसे लेते होंगे, हालांकि करोड़ तो नहीं लेते होंगे भाई। परेश रावल भी दोस्तों थोड़े लाइमलाइट से दूर है तो वो भी कितना ही लेते होंगे। वहीं इसके अलावा दोस्तों इसमें और भी स्टार हैं जैसे कि अन्नू कपूर, ayushmankhurana, Ananya Pandey. Ananya Pandey भी दोस्तों कितना ही लेती होगी, बहुत कम लेती होगी। ayushmankhurana के बारे में काफ़ी सारे लोग कल के वीडियो में बोल रहे थे कि ये बंदा पच्चीस करोड़ दोस्तों फीस लेता है। तो भाई साहब ज़रा साइड आइए, पच्चीस करोड़ दोस्तों जो रणबीर कपूर है, जो इंडस्ट्री में उनसे बहुत ज़्यादा सीनियर है, वो लेते हैं जी गाइस। और बंदे की मूवी आयुष्मान की तो फ्लॉप होती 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 आ रही है तीन चार मूवी। वो अलग बात है कि पहले गाइस वो बहुत ज़्यादा चल गए थे, लेकिन इतना तो नहीं लेते होंगे। मैं भी दोस्तों इनके उनका बजट पंद्रह करोड़ एटलीस्ट इतना तो होना चाहिए, है इतना कह सकते हैं। तो मूवी का दोस्तों जो बजट है वो पैंतीस करोड़ मान सकता हूँ, लेकिन प्रिंट एडवर्टाइजमेंट भी हुआ है तो ये चालीस पैंतालीस करोड़ तो दोस्तों होगा। हालांकि बड़े बड़े गाइस मीडिया हाउसेस पैंतीस करोड़ की बात कर रहे हैं, लेकिन बॉक्स ऑफिस इंडिया साठ पैंसठ करोड़ की बात कर रहा है। इतना ज़रूर है कि दोस्तों ये जो मूवी है ये हिट हो जाएगी। वहीं दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि दूसरे दिन एडवांस बुकिंग से क्या हाथ लगा, इसने दूसरे दिन एडवांस क्या किया, तो दोस्तों देखो कोई बहुत ज़्यादा तो नहीं किया, नहीं कि डे वन से लगभग आप लोग कह सकते हो कि कंपैरिजन में सेम ही है, लेकिन तीन करोड़ बीस लाख रुपए इसने दूसरे दिन हासिल किया। लेकिन इसका मतलब कतई ये नहीं है कि ये डे वन के बराबर कमाएगी। दोस्तों आज शनिवार है तो गाइज यहाँ पे ayushmankhurana की मूवी वॉकिंग ऑडियंस ज़्यादा देखती है, यानी कि आप लोगों को शाम तक अच्छे खासे दोस्तों फीलिंग फास्ट और हाउसफुल के बोर्ड देखने को मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये फैमिली एंटरटेनिंग, ये कॉमेडी मूवी लोगों को भा रही है। बाकी देखते हैं कि दोस्तों इसका वीकेंड क्या उठता है। मान के चलो कि दोस्तों कल ये दस करोड़ कर लेगी, मे बी ऑफिशियल आ गया होगा नौ करोड़ या फिर साढ़े नौ करोड़ या फिर नौ करोड़ सत्तर पचहत्तर लाख। लेकिन दोस्तों मुझे लगता है कि ये आज बारह करोड़ कर सकती है। यंग आइस बारह करोड़, अगर बहुत ज़्यादा गाइस ऑक्यूपेंसी बढ़ी तो तेरह भी हो जाएगा, लेकिन अभी के लिए हम लोग बारह करोड़ दोस्तों एज अ सेफ चुनते हैं। तो इसकी कमाई दोस्तों कहीं जाके बाईस करोड़ हो रही है, बाईस करोड़ शुरुआत के दो दिनों में। मूवी का बजट कितना है? पैंतीस करोड़। मान के चलो कि दोस्तों यहाँ पे ये जो संडे है पंद्रह करोड़ करती है, तो दोस्तों ये जो मूवी है सैंतीस करोड़ में खेल रही होगी। ज़्यादा हो गया तो गाइस सत्रह करोड़ भी आ सकता है। तो हम लोग यहाँ पैंतीस से चालीस करोड़ के बीच में मानते हैं इसका फर्स्ट वीकेंड। हंस के दोस्तों ये मूवी हिट होगी भाई साहब, हंस के। तो इस तरीके का कुछ हिसाब किताब है। शोज़ भी दोस्तों देखो, शोज़ में कोई कमी नहीं है लिटरली गाइज। यहाँ पे अगर आप लोग शोज़ देखो तो भाई दिल्ली में 650 शोज़, मुंबई में 470 शोज़, पुणे में 140, बेंगलुरु में 180, हैदराबाद 175, कोलकाता एक सौ छियासठ, अहमदाबाद 250, चेन्नई 53। तो इस तरीके के गाइस शोज़ है। मुझे लगता है कि दोस्तों ये मूवी आराम से आज बारह करोड़ कमाएगी। और ये मूवी देखो भाई अनेक डॉक्टर जी या फिर दोस्तों एन एक्शन हीरो वाला हाल नहीं होगा, यानी कि ये जो दो हज़ार तेईस है बॉलीवुड के लिए वापसी तो है ही। और बहुत से एक्टर जो गाइस कह सकते हैं कि दो हज़ार इक्कीस बाईस में दोस्तों लुटिया उनकी डूबी थी, जैसे कि अपने ayushmankhurana ने तो भाई अक्षय कुमार के बराबर फ्लॉप दिया है। आपका चंडीगढ़ करे आशिकी, अनेक, doctor ji, an action hero, बाकी बल्कि सबकी गाइस स्टोरी ठीक थी, अच्छी थी, हिट नहीं तो एवरेज होना डिजर्व करती थी। बताओ दोस्तों आपका इसमें क्या है कहना, कितना कमा सकती है आपके हिसाब से? बाकी तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।